Have you ever wondered कि आपके कूड़े का at the end of the day आखिर होता क्या है? और have you ever wondered कि कूड़े वाले भैया के कूड़े ले जाने के बाद से उसका फाइनल डेस्टिनेशन आखिर तय कौन करता है? और have you ever wondered कि आखिर आपका कूड़ा कैसे इकोनॉमी में पार्टिसिपेट करता है? आपका बेहद मामूली सा कूड़ा कैसे बन जाता है revenue generator? Do you have any idea about this? If not, तो आप ये वीडियो शुरू से आखिरी तक ज़रूर देखिए और प्लीज़ इसे अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए ताकि वो और आप दोनों ये जान पाएँ कि कैसे एक बेहद मामूली कूड़ा बन जाता है इकोनॉमी के लिए वरदान। हाल ही में इंडिया ने रिकॉर्ड की 4 डेकेड्स में सबसे लोएस्ट GDP, और शायद इसीलिए हम आज बात करने जा रहे हैं कि कैसे हमारा एक बेहद मामूली सा कूड़ा हर घर से जो निकल कर आता है वो GDP को कंट्रीब्यूट करता है। हर सुबह कूड़े वाले भैया आकर हमारा कूड़ा कलेक्ट करते हैं। इसके बाद ये कूड़ा कई अलग अलग स्टेजेस से गुजरता है। सबसे पहले इन कूड़ों को छांटा जाता है और फिर अलग अलग कूड़ों में बांटा जाता है। इसके बाद इन्हें ट्रेडिंग के लिए ले जाया जाता है। अनवांटेड ट्रैश को लैंडफिल्स में और यूज़फुल ट्रैश को रिसाइकलिंग के लिए रखा जाता है। जो ट्रैश इंडिया में रिसाइकिल नहीं हो सकते उन्हें अदर कंट्रीज़ में एक्सपोर्ट किया जाता है। इन सभी स्टेजेस में अलग अलग फीस और टैक्सेस लगा के अच्छी खासी रेवेन्यू जनरेट की जाती है। For example, user fees for collection of solid waste, taxes on importers, energy fees, recycling fees etcetera. घर से कूड़ा कलेक्ट करने से लेकर उसे एक्सपोर्ट करने तक इन सभी प्रोसीजर्स के बीच डायरेक्ट और इनडायरेक्ट जॉब्स क्रिएट होती हैं, जिससे लोगों को काम मिलता है, रेवेन्यू जनरेट होता है, GDP में हाइक होती है और इकोनॉमी इवॉल्व करती है। 2018 का एक डेटा बताता है कि इंडिया में annually 62 million tons municipal solid waste generate होता है और जैसे जैसे हमारा मटेरियल कंजम्पशन बढ़ता जा रहा है, आने वाले सालों में हम और गार्बेज प्रोड्यूस करेंगे। साल 2025 तक हमारा मटेरियल कंजम्पशन 3 गुना हो जाएगा और साल 2030 तक हम 165 मिलियन टन सॉलिड वेस्ट generate कर रहे होंगे और यही डेटा बढ़कर 2045 में 450 मिलियन टन्स हो जाएगा। अगर आने वाले समय की बात करें तो जब इतना सॉलिड वेस्ट जनरेट होगा तो रिसाइकलिंग और एक्सपोर्ट के बिजनेस को भी ग्रूम मिलेगा। इसके अलावा अगर बात करें सिर्फ अभी मेटल रिसाइकलिंग सेक्टर की, तो यहाँ 1.7 मिलियन लोगों को रोज़गार मिलता है, यानी कि ये 2% GDP को कंट्रीब्यूट करता है। ऑल्दो इंडिया में ये रीयूज़ और रिसाइकिल का फंडा काफ़ी ठीक ठाक काम करता नज़र आ रहा है, पर इंडिया को ज़रूरत है स्क्रैप्स और रिसाइकिल प्रोडक्ट्स के लिए एक मार्केट स्टैब्लिश करने की। प्लस इंडिया को ये भी ज़रूरत है कि वो रैग पिकर्स को एक ऑफिशियल आइडेंटिटी दें, जिससे कि उनका ये बिजनेस और भी वेल ऑर्गेनाइज्ड हो जाए।
रिसाइकलिंग में इतना पोटेंशियल है कि वो आने वाले समय में 6 गुना ज़्यादा जॉब्स क्रिएट कर पाएगा। 2030 में रिसाइकलिंग के बिजनेस में 14 lakh crore additional cost saving generate होगा, जो कि GDP का 11% है। और सिर्फ इतना ही नहीं, रिसाइकलिंग से सोशल गेन के अलावा एनवायरमेंटल गेन भी बहुत है। For example, 1 ton of recycled paper save करता है approximately 17 trees, 2 to 5 barrels of oil, 4100 kilowatt per hour electricity, 4 come of landfills and 31,700 litres of water over the production of virgin paper from wood. तो जैसा कि आपने देखा कैसे एक बेहद मामूली कूड़ा बन जाता है GDP के लिए इतना खास। ऐसे ही और वीडियोस को देखने के लिए फॉलो कीजिए joshhosh को। तब तक के लिए मैं निशा लेती हूँ आपसे विदा। धन्यवाद।